नाम के है, circular motion of a car on a banked road, अब हुआ क्या, कोई कहता है, देखो, मेरे को तो गाड़ी ऐसे चलानी ही है, जैसे cycle वाले ने चलाई थी, तो मैं तो इसकी bending करूँगा ही करूँगा, अब कौन रोके, मैंने का देख, तो bending मत कर, जिस सड़क तो चला रहा है ना, मैं उसी को उपर उ उठा दी, जैसे, यह सड़क है, वो चारता है, मैं ऐसे चलाऊं गाड़ी, मैं ऐसे मच चलाईयो, यह ले, ऐसे कर दिया, होगी bending? कार की bending कैसे होगी, एथो ना होगी, कार की bending ऐसे हो जाएगी, तो साइकी लेवला केस बन गया, कार को उठा, बेंडिंग कर दी, बेंडिंग करने से क्या होगा, नॉर्मल रेक्शन का कॉम्पनेंट टूर्ट सेंटर जाएगा, उसको हेल्प करेगा, ताकि बॉड़ी किसमे गुमें न, सरकल, ऐसे होगा, और उपर से फ्रिक्शन भी रख दो, फिर तो और भी बड़ी है, फ्रिक्शन रखने के बाद, बेंडिंग करने के बाद, बहुत बढ़िया तरीके से कार किसमें गुमेंगी न, सरकल, तो अब यह लेवल रोड नहीं है, हम क्या करते हैं, हिल बारिश पढ़ गई, बर्फ पढ़ गई, तो फ्रिक्शन सफिशेंट नहीं है, तो थोड़ी सी बेंडिंग तो करनी पड़ेगी कार की, ताकि उसका नॉमल रेक्शन भी क्या प्रॉवाइट करें, सेंटिमेटल, तो इस परसेस में, जिसमें हम सडक के एक हिस्से को एक और कितना एंगल हमने ऊपर उठाया, उसको बोलते हैं, एंगल ओफ बैंकिंग, एंगल ओफ बैंकिंग, ठीक यहां तक? तो अब देखो करने क्या वाले है, अगर मैं थोड़ असा डागराम बनाने की कोशिश करूँ, कोई तो जैसे यह आपका एक ट्रैक है, यह आपका एक ट्रैक है, और इनर ट्रैक है, और इसके आसपास इसका आउटर ट्रैक है, इनर ट्रैक है, आउटर ट्रैक है, तो एक इनर ट्रैक हो गया, एक आउटर ट्रैक हो गया, ठीक है, such that, इसमें ये आपके सामने एक ट्रैक पहले ऐसा था, फ्लैट था, सडक फ्लैट थी, पर मैंने एक एंड को उठा दिया, तो एंड उठता हुआ आपको ऐसे दिखेगा, 3D, उठ गया उपर, तो ये उपर उठ गया, by an angle of what, थीटा, और आपकी कार, जो शुरू में ऐसे इस पर थी, अब आपकी कार ऐसे दिखेगी आपको, जैसे cycle track नहीं होते, stadium में, cycle track में क्या होता है, ये जो side है, stadium की तरफ जाती है, वो ऊपर हो जाती है, तो ऐसे cycle चलते है, round में, नीचे वाला कम, और नीचे सबसे नीचे है, वो ब्रुकुर flat की तरफ चलता है, तो clear है यहां तो बैंकिंग कर रखी होती है, तो ये track ओपर उट गया, तो अब अगर मैं ये पूछूँ की बताओ, इसके अंदर, normal reaction कहा है, तो normal reaction, ये normal reaction होगा, क्या ये point clear है, ये ऐसा, आपको feeling दे रहा है, तो incline plane मन गया, ऐसा है, incline plane की तरह मन गया, अच्छा, इसका weight कहां पर होगा नीचे, car का, clear है, अब जो मैं बताने जा रहा हूँ, सबसे important वही part है, अगर आपका track ऐसा होता, सीधा, ये देखो, सीधा, और ये रहा आपका center, जिसमें वो track में, level road पे car घूम रही है, तो मैंने अभी अभी आपको बताया था, कि friction कहां act करेगी, towards, center, कोई doubt इसमें, ऐसी था, car अगर level road पे घूमती है, सडक flat है, car घूम रही है, तो friction towards center, right, अब इस case में, हुआ क्या track तो कर दिया, टेड़ा, car भी हो गई, ऊपर उठ गई, कुछ ऐसे, at an angle of theta, तो friction, कहां act करेगी इसमें, ऐसे, कितने लोगों को समझ में आ गया कि ये right है, ये रहा इसका center कहीं प कैसे, देखो, ये सडक ऐसी थी, friction ऐसे है, car घूम रही है, किया किया, ऐसे उठा दिया, तो friction जो vector left है, तो थोड़ा ऊपर उठ गया, एगी बात है, पहले ऐसे था friction, सडक ऐसे उठाओ तो friction ऐसी हो जाएगा, अगर आपकी friction इधर थी, जब level road है, car ये रही, friction इधर है, center वो तो यहाँ पर friction कहाँ बनेगी, नीचे की तरफ, ऐसे, जबकि circle का center कहाँ बनेगा, circle का track का center यहाँ बनेगा, कुछ ऐसे, right, तो इसके अंदर, जो आपने अभी friction बनाई है, ये friction बनाई, ये यही friction, तो इसका एक component कहाँ जाएगा, towards center, जो क्या provide करेगा, इसे, centimeter, पहले जब ये सड़क flat थी, पूरी की पूरी friction जारी थी, towards center, अब जब track उठ गया, तो friction का, F friction का, component जाएगा, अगर ये theta angle है, ये theta angle है, तो ये angle भी कह है, theta, तो F कितना cos, theta, तो friction का component जाएगा, towards center, जो क्या provide करेगा, इसे, centimeter, total F friction centimeter, नहीं, F cos theta centimeter, ये point समझ में आया है, यहाँ तक, अच जो normal reaction है, जो normal reaction आपके सामने ऐसा है, तो normal reaction के case में, यहाँ पर अगर ये angle theta है, तो obviously ये भी theta है, ये theta vertically opposite से ये भी theta है, तो normal reaction का, एक component, n cos theta, और n sin theta, ये भी कहा जाएगा, bending, ये n sin theta क्यों है, because track क्या हो गया, banking, तो normal, जैसे cyclist वाली करी हो, तो cyclist वाली करी हो, तो जब bend होता था, तो इसको normal reaction का component, r sin theta towards center है, इसमे n sin theta towards center है, तो इसमें दो दो चीज़े towards center है, friction का component और normal reaction का component भी, तो centriple force बढ़ गई, तो car का घूमना बहुत असान हो जाएगा, बहुत speed पे घूम पाए, तो इस चीज को थोड़ा और बेटर explain करने के लिए, ये देख लो, ये आपका track है, ये theta angle है, तो ये friction कहाँ add कर रही है, friction देखने वाली है, बखी सब ठीक है, friction, ये refriction, तो अगर ये theta है, तो अगर ये theta है, तो alternate से ये भी theta, friction का component f cos theta, ये रा normal reaction, ये theta theta, vertical opposite, तो r का component r cos theta, r sin theta, ये भी कहाँ जाएगा, towards center, रादर जब paper में आएगा, तो प्ली ये draw करना है, कोई ये draw करना है, ये draw करना है, इसमें क्या करना है, तो आपने इसमें क्या किया, normal reaction और ये friction कहाँ पर ऐसे, theta theta alternate, f का component f cos theta, और ये वाला component f sin theta, f sin theta, miss printed ही कर लेना, f sin theta, right, normal reaction का एक component r cos theta, और एक r sin theta, तो कुल मिला के towards center, कौन कौन सी कि दो forces जा रही है, r sin theta और f cos theta, तो क्या मैं ये बोल सकता हूं, कि r sin theta and f cos theta, क्या provide करेंगी body को centripetal, और centripetal का formula क्या होता है, mv square by r, r is the radius of the track, equation number one clear है, ठीक है, और ये तो हमेशे true है, r cos theta, downward force के equal है, और downward force क्या है, और downward force कौन है, इसमें mgb और f sin theta भी है, तो mg plus f sin theta, quit out इसम है, online clear है, yes sir, yes sir, तो इसके अंदर, एक ये equation, एक ये equation, यहां से modify कर दिया, r cos theta minus f sin theta is equal to mg, अब ये first है, ये second है, इन दोनों को divide कर लेते हैं, first को second के साथ, इसको इससे, इसको इससे, तो m से m क्या हो गया, cancel तो क्या है, या 20 square पे r, तो ये equation आ गई, अब इसमें नुमिनेटर और दिय्मिनेटर को divide करते हैं by r cos theta, कोई फरक पारता, r cos theta, r cos theta, तो तो इसको इससे divide करेंगे, r से r cancels, sin by cos était tan, इसको इससे divide करेंगे, cos by cos f by r, इसको इससे divide करेंगे, 1, इसको इससे divide करेंगे, f by r into 10 theta, अब मुझ Set, F होता क्या है, force of friction, force of friction होती है, m responders, normal reaction, तो force of friction भाई normal reaction क्या लिख सकते है, mu, तो इसकी जिगा mu, इसकी जिगा mu, तो क्या है आपके पास, ये term आजाएगी, mu and mu, ये term आ गई, तो squaring under root v square की value आ गई, v की value under root लेने answer आ गया, तो अगर आपकी सड़क banked भी है, और friction भी है, तो car की maximum velocity ये होगी, formula note करें, please formula booklet में, तो इसमें लिखें, की banking of tracks with friction, banking of tracks with friction, इसमें friction भी है और banking भी है, तो ये formula आगया, ठीक है आतर, सो चो banking तो है, theta तो है, पर friction नहीं है, तो mu को क्या put कर देंगे, 0, तो फिर 0 put करके, ये term आएगी, की स्क्वेरिंग करेंगे, तो वही formula आएगा, cycle वाला, 10theta is equal to 20 square by RG, cyclist का ये formula था, 10theta is equal to 20 square by RG, cyclist का ये formula था, 10theta is equal to 20 square by RG, cyclist और ये कार में फरक ही निए, अगर मानलो, banking रखें और friction ना रखें, NEED के paper में 3-4 साल पहले, उन्होंने, ये banking with friction के ऊपर objective पूछा, सिरफ formula थिये, वहीते, चार option, चेक कलना पेपर, सिरफ formula मा करना था, तो जिन्होंने ये NCRT भढ़िया कर रखी है, तो कर दिया, आएगा, आएगा, ये force of friction है, वह क्या प्रोबाइट करती है, sentimental force, लेकिन large amount of friction between tires and roads, produces wear and tear of the tire, वह कह रहे है कुछ ऐसा है, कि अगर आप flat सड़क रखोगे, पहाडों के ऊपर सड़क, जहां गाडियां बहुत गोल-गोल घूमती हैं, और सड़क फ्लाइट रखोगे, आपके tire रजाएँगे, क्या गोल-गोल घूमने से टारों पर असर पड़ेगा, तो हम क्या करते हैं, थोड़ा सा बैंक कर देते हैं, ताकि कुछ friction, friction जो है कम जादा ना करनी पड़े, और क्या करें इसमें, बाइब से नोमल डॉक्षण युडिया, साव रे मिल चाइब कर रहे इसे आपके tire थोड़े जमादे बचे रहेंगे.. तो इस वजह से क्या करते है, to avoid this curved road is given an inclination, sloping upward toward the circumference Sm algunos separated, वटादे थे एक तरफ से inclination और इस process को क्या इस कोह हम वहते हैं, banking of track , तम game Angle of Banking, Angle जिसे की Outer Age को उठा दिया जाता है is known as Angle of Banking. Clear है यहां तक? तो यह topic आएगा लिखने को, टेस्ट में भी और स्कूल में भी तो भी अच्छे से करना है, इसे formula note कर ले